बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय, श्री Satguru महाराज की जय। आप हक श्री राजी मंच पर विराजमान परम पूज्यपाद स्वामी जी एवं विद्वदगण तथा आप सभी सुंदर साजी को मेरा प्रेम Pranam Ji. Pranam Ji सुंदर साजी। आज का मेरा शीर्षक है सोहागनियों के लक्षण, जो Kalash Granth का है। सोहागनियों के लक्षण कौन कौन से है और लक्षणों के पता चलने के बाद उनका फर्ज क्या है, इन विषयों पर आज मैं राजी के मेहर से कुछ प्रकाश डालने जा रही हूँ। पार वतन जो सोहागनी ताकि नेक कहूँ पहचान, जो कदी भूली वतन तो भी नजर तहा निदान। आप अक्षरातीत श्री राजी इंद्रावती जी के हृदय धाम में विराजमान होकर के कह रहे हैं, पार वतन जो सोहागनी। यहाँ पार शब्द आया है। पार शब्द का अर्थ होता है परे, जो इस हद बेहद से परे, जो सोहागिन है। सोहागिन, सोहागिन यानी ब्रह्म सृष्टि। तो यहाँ कह रहे हैं उस वतन में रहने वाली, जिसके बारे में उपनिषद में कहा गया है दिव्य ब्रह्म पुरुष यह व्योमनि आत्मा प्रतिष्ठित। जो उस दिव्य ब्रह्मपुर में रहने वाली, परम धाम में रहने वाली ब्रह्म सृष्टि है, ताकि नेक कहूँ पहचान। नेक यानी थोड़ी सी, उसकी मैं थोड़ी सी पहचान बताने जा रहा हूँ। जो कदी भूली वतन तो भी नजर तहा निदान, यानी जो ब्रह्म सृष्टि है वो इस माया के संसार में आने के बाद यदि अपने आप को भूल गई है, अपने मूल स्वरूप को भूल गई है, अपना वतन को भूल गई है, तो भी उसकी अंतर्दृष्टि अक्षरातीत अपने प्रियतम के लिए ही तड़पती है, उनके लिए ही खोज करती है। इसीलिए उसका सबसे पहला लक्षण होता है कि वो अंतर्दृष्टि से यदि इस मायावी जगत में आने के पश्चात भले ही वो किसी भी परिवार में हो, यदि ऐसी परिवार में रहती हो जहां पर देवी देवताओं की पूजा करनी पड़े, संसारिक मर्यादाओं के कारण, फिर भी वो क्या करेगी, उन्हें देवी देवताओं की पूजा करने में संतुष्टि नहीं मिलेगी। उसकी अंतर्दृष्टि यही बताएगी कि मेरा प्रियतम तो कोई और है जो इस हद बेहद से परे है। सबसे पहला लक्षण सुहागनियों का ये है। दूसरा लक्षण के बारे में बताते हैं अगली चौपाई में, आशिक प्यारी पीयू की। आज हमने बहुत अच्छे से सुना थोड़ी देर पहले कि आशिक किसे कहते हैं, जो प्रेम करता है या करती है। तो यहाँ पर राजी क्या कह रहे हैं, हम सबको आशिक कह रहे हैं कि जो राजी से प्रेम करती है वो क्या होती है, पीयू की प्यारी होती है, प्रियतम की प्यारी होती है। परंतु राजी हमें यहाँ आशिक कह रहे हैं, पर वास्तविकता आज हम स्वयं जानते हैं कि हम आज राजी को छोड़ करके किसे प्रेम करते हैं, हम राजी को छोड़ करके किसे चाहते हैं। वाणी में कहा गया है ना, आशिक कहिए तिनको जो हक पर होवे कुर्बान। इस Kalash Granth का सार तत्व क्या है? यही तो है, कुर्बान होना, न्योछावर होना, समर्पण। हम आज सुबह से लेकर समर्पण की बात सुन रहे हैं और ये जो Kalash Granth है इसका सार तत्व ही है समर्पण। इससे पहले के जो तीन ग्रंथ है, रास, प्रकाश और षट ऋतु। रास का ग्रंथ यानी प्रेम तत्व को दर्शाया गया है और प्रकाश में ज्ञान यानी उस प्रियतम की पहचान, और षट ऋतु में उस प्रियतम की पहचान होने के बाद उनसे विरह कैसे करना है। और यदि इन सारी निधियां हमारे अंदर है और यदि हमने इसके बावजूद हमने उन प्रियतम के ऊपर अपने आप को न्योछावर नहीं किया, समर्पण नहीं किया, तो ये सारी निधियां हमारी निरर्थक चली जाएगी। इसीलिए समर्पण की बात कही गई है। आगे क्या कहते हैं, कोई प्रेम कहो भी रही, यानी उन्हें प्रेमी, आशिक और विरहीन भी कहा गया है। विरहीन किसे कहते हैं? जिसके बिना रहा ना जा सके उसे विरह कहा जाता है। यदि हम यहाँ संसार में भी देखें तो यदि कोई प्रेमी प्रेमिका हो और उसके बीच में कोई तीसरा इंसान आ जाए तो उन्हें स्वीकार्य नहीं होता है। तो यहाँ तो परमात्मा, आत्मा और परमात्मा की बात है, इसलिए वो विरह किसे करती है? उस प्रियतम को पाने के लिए करती है। किरंतन की वाणी में कहा गया है ना, विरह गत्रे जाने सोई जो मिलके बिछुड़ी हुई मेरे दुल्हा, जो मीन बिछुड़ी जल थे यागत जाने रे सोई मेरे दुल्हा। जिस प्रकार एक मछली का जीवन क्या होता है, जल होता है, वो उसके बिना रहना स्वीकार्य नहीं है, उसे वो स्वीकार कर ही नहीं सकती।
परंतु एक मछली का दृष्टांत से आज हमें श्री जी क्या समझाना चाह रहे हैं? ब्रह्म सृष्टियों का जीवन क्या है? हम कहते तो है कि Prem ही जीवन है, परंतु क्या आज वास्तव में हमारे अंदर Prem है भी? जो Prem हम परम धाम में राज्य से करते थे, क्या वो Prem आज हमारे अंदर है? यह आज हमें चिंतन करने की आवश्यकता है। गीता के 8वें अध्याय के 22वां श्लोक में कहा गया है, पुरुष स परः पार्थ भक्त्या लभ्यस्त्वनन्यया यस्यांतस्थानि भूतानि येन सर्वम इदं ततम। उस परमात्मा को पाने के लिए Prem लक्षणा भक्ति की आवश्यकता है। और वाणी में भी कहा गया है, पंथ होवे कोट कलप Prem पहुंचावे मिने पलक। सुंदर साजी, वो राजी को पाने के लिए वो विरह करेगी, ताए कोई दर्दन कहो ए लक्षण सुहागी। ब्रह्म सृष्टि जो सुहागिन है वो अपने आशिक पर, यानी अपने राजी पर, जिनको आशिक कहा गया है ब्रह्म सृष्टियों को, तो वो अपने पीयू पर फिदा होती है। ये है दूसरा लक्षण। ऐसे ही उसके बाद वो क्या करेगी कि जब उसे पता चल जाता है कि Tartam-Vani के प्रकाश में पहले तो वो खोज करती है, उसके बाद जब उसे मिल जाते हैं तो वो Tartam-Vani के प्रकाश में जब पहचान करती है तो अपने प्रियतम के ऊपर अटूट विश्वास लाती है, अटूट Prem लाती है। और फिर आगे के चरण में कहा गया है, रहवे निर्गुण होए के और आहार भी निर्गुण, साफ दिल सुहागनी कभू न दुखावे की। वो तीनों गुणों से परे रहती है। उन्हें इस संसार के शब्द, स्पर्श, रूप, रस तथा गंध मोहित नहीं कर सकते। और उनका आहार, ब्रह्म सृष्टियों का आहार क्या होता है? अत्यंत सात्विक होता है, जिनके बारे में आज हम साधना के हो या चितवनी की हो, कोई भी चर्चा हम YouTube से निकाल करके देखें या स्वामी जी के अभी भी हम सुन सकते हैं, तो उसमें स्वामी जी क्या कहते, हर बार आहार शुद्धि के लिए कहते हैं, क्योंकि जब तक हमारा आहार शुद्ध नहीं होगा तब तक हमारा मन कैसे निर्मल हो सकता है। कहते हैं ना, जैसा खाए अन्न वैसा रहे मन। और यदि हम राजसिक खाना खाते हैं तो क्या होता है, उससे हमारे मन में काम, क्रोध, लोभ, मोह की उत्पन्न होता है। काम, क्रोध ये सब उत्पन्न होता है और इसे नहीं खाना चाहिए, क्योंकि जैसा हम खाएंगे वैसा ही हमारा मन रहेगा। इसीलिए सुहागनियों का खाना अत्यंत सात्विक होता है।
और इसके विषय में गीता के 17वें अध्याय के 19वां श्लोक में कहा गया है, कटु अम्ल लवण अति उष्ण तीक्ष्ण रुक्ष्ण विदाहीन आहार राज्य सश्रेष्ठा दुख शोक भयप्रदा। यानी अति खट्टा, अति कड़वा, अति नमकीन, ये सारा भोजन ये रजगुणी व्यक्ति को पसंद करते हैं, जिसके कारण दुख, शोक तथा भय उत्पन्न होता है। सुंदर साजी, अभी समय की भी कमी है और हमने अभी तो सुन लिया कि सुहागनियों के कौन कौन से लक्षण होते हैं और उनके कर्तव्यों का बात भी किया था मैंने, जिसके विषय में मैं 2 मिनट में खत्म करना चाहती हूँ। सुंदर साथ जी, किरंतन की वाणी में कहा गया है, सोई सुहागिन धाम में जो करसी इत रोशन, तोल मोल दिल माफक देसी सुख सबन। सुंदर साजी, हमने सुहागनियों के रहनी लक्षणों के बारे में तो पता कर लिया है, पता चल गया है। इसके बाद क्या, अब इसके बाद हमें क्या करना है? इस जागने के ब्रह्मांड में हमारा कर्तव्य क्या है, फर्ज क्या है? तो जो करसी इति रोशन, वो अपने प्रियतम परमात्मा की पहचान करने के बाद इस संसार में जाहिर करेगी। सुंदर साजी, आज ब्रह्मवाणी सबके घर घर में है। 18,758 चौपाई ही क्या है, कहना क्या चाहती है कि आत्मा जागृति। तो सुंदर साजी, आज हम स्वयं जागे तथा अन्य ब्रह्म सृष्टियों को, अन्य आत्माओं को भी जगाए, क्योंकि तारतम की वाणी में कहा गया है, ए सुखदेव ब्रह्म सृष्टि को तो में अंगना नार। यदि हम ये परम धाम के सुखों को हम स्वयं लेंगे और दूसरे ब्रह्म आत्माओं तक पहुंचाएंगे तो ही हम ब्रह्म सृष्टि है, और यदि नहीं करेंगे तो हम सबको पता ही है, आगे मुझे कहने की आवश्यकता नहीं है सुंदर साथ जी। इसीलिए इस वाणी के माध्यम से इस कलश की वाणी को हम समझे और अपने उस प्रियतम को, अपने आप को जागने कार्य में झोंक दे और अपने आप को समर्पित कर दे, कुर्बान कर दे। सुंदर साथ जी, इतना ही कह के मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। बोलिए श्री Prannath प्यारे की।